एक समय था जब सुबह होने का अहसास चिर्यों की चहचहाहत से होती थी नहीं, गौरेयों की चहचहाहत के बीच खूलती फिर दिंधर की व्यस्तता के बाद शाम होने का भी अहसास उनकी चहचहाहत ही कराती थी लेकिन अबनव वो आंगन रहे, नहीं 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 चिरया की वो चहचाहट करीब एक दशक पहले तक की बात है, जब गौरिया जुंग में हमारे या आसपास के घरों में चहचाहते हुए नजर आ जाती थी प्रेम और सुखमया वातावरन की प्रतीत मानी जाने वाली गौरिया की संख्या में पिछले कुछ सालों से लगातार विरावट हो रही है सुबह सबेरे चहचाहते हुए, हमें नीम से जगाने वाली गौरिया अबलुप्त होने के कगार पर पहुँच गई है घरों में गौरिया का अबवास नहीं रहा, विकास की अंधी दोर ने हमारी गौरिया को हमारे घरों से बेघर कर दिया है इसको बचाने के लिए हम सभी को आगे आना चाहिए नहीं तो वह गुंदूर नहीं जब गौरिया को हमारी आने वाली पीवी सिर्फ किताबों में ही देख पाईगी हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूचीब चैनल पर आज हम आपको गोरकपुर के रहने वाले एक ऐसे शक्स की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने अपने घर में लगभग 800 से अधिक गौरिया का ठिकाना बना रखा है और लोग इन्हें स्पेरो में के नाम से जानते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर ले हम आपके लिए प्रकृती से संबंधित जानकारी लाते रहते हैं गोरकपुर, यूपी, यहां बेलगाट इलाके के रहने वाले सुजीत कुमार आठ सो से अधिक गोरयय का ठिकाना अपने घर में बना चुके हैं गोरयय बचाने का ये काम 14 साल से कर रहे हैं ये अपने हाथों से इन पक्षियों को दूट बिलाते हैं इनके काम के कारण लोग इनी स्पेरो में बुलाते हैं आइस्क्रीम स्टिक से बनाते है घोसला सुजीत ने पिछले 14 साल पहले घर में एक गोरयय के जोड़े को पालना शुरू किया इनके लिए आइस्क्रीम स्टिक से घोसला बनाया फिर इस जोड़े में चार अंडा दिया धीरे धीरे इनके आंगर में गौरेया की संख्या बढ़ने लगी। आज इनकी संख्या बढ़कर 800 से उपर हो गई है। सुजीत ने बताया, पहले घरवाले इनकी चहचहाहत सुनकर परिशान होते थे। लेकिन धीरे धीरे ये जिंदगी का एक हिस्सा बन गए। छोटे बच को अपने हाथों से दाना पानी और दूट खुलाया जाता है। इनके लिए घर में लगे सभी सीलिंग पंखे को हटा दिया है। घर की विवारों और छटों पर हर जगह गौरेया के लिए घुसला बनाकर टांग दिया है। सुजीत कुमार का कहना है कि हाला कि गौरेया सिर मोबाइल रेडियेशन और खेतों में प्रयोग होने वाला कीपनाशक दवा है। पत्मी का कहना है कि शुरू शुरू में अच्छा नहीं लगा। फिर इनका लगाव देखकर सोचा लोग कुट्ता पालते हैं। तो चिर्यां क्यों नहीं पाल सकते हैं। अब ये पक्षी हम क्या आपके घर में भी गोल्यों में खिकाना बनाया हुआ है। कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद।